Hello dosto, सबसे पहले तो आप सबको happy new year मेरी तरफ से। और आज की जो ये वीडियो है, इस वीडियो की मदद से हम करने वाले हैं अपने चैनल पे एक नई सीरीज़ की शुरुआत। ये सीरीज़ होने वाली है sunday tech news. सप्ताह में एक दिन, संडे के दिन हम एक tech news लाएंगे, जिसमें हम बताएंगे कि इस गुजरे सप्ताह में tech लाइफ में क्या-क्या नया इनोवेशन हुआ। तो आज की जो वीडियो है ये हमारे tech news, हमारी फर्स्ट tech news होने वाली है इस चैनल पे। तो चलिए शुरू करते हैं बिना किसी बकवास के। तो दोस्तों सबसे पहले जो खबर आ रही है ना, वो आ रही है हमारी Xiaomi की तरफ से। तो Xiaomi का Mi 10i Amazon पर लिस्ट हो चुका है और इसमें जो प्रोसेसर दिखा जा रहा है वो है Qualcomm Snapdragon 750G। इसके प्रोसेसर के अनुसार लग रहा है कि ये कोई फ्लैगशिप फ़ोन ही होने वाला है, ये कोई मिड रेंज ही होने वाला है। और साथ में मिलता है आपको एक 108 मेगापिक्सल वाला क्वाड कैमरा सेटअप, जो कि एकदम तगड़ी चीज़ है यार। और अगर इसके लॉन्च डेट की बात करें तो ये हमारे इंडिया में 5 जनवरी को लॉन्च हो जाएगा और उसी के बाद हमको प्राइस वगैरह भी सामने आ जाएगी इसकी क्या होगी। अगर इसकी प्राइस लगभग 20 या 25 हज़ार के बीच में रहे तो मैं कह सकता हूँ कि ये हमारे इंडियन मार्केट को हिला सकता है। तो दोस्तों नेक्स्ट news भी आ रही है हमारी Xiaomi की तरफ से। तो Xiaomi 2021 में दो स्मार्टफोन लेके आने वाला है। ऐसा बताया जा रहा है कि एक स्मार्टफोन में होने वाला है 50 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर और सेकंड स्मार्टफोन में होने वाला है एक 100 मेगापिक्सल का कैमरा सेंसर। ऐसा पहली बार हो रहा है क्योंकि आज तक हमने देखे थे 32, 64, 48, 108 ऐसे सेंसर देखे थे, लेकिन इस बार हमको 50 और 100 भी देखने को मिलेंगे। तो दोस्तों नेक्स्ट news हमारी आ रही है सोनी की तरफ से। तो दोस्तों जो लोग प्ले स्टेशन 5 का इंतज़ार कर रहे थे बेसब्री से, उनका इंतज़ार अभी ख़त्म होने वाला है क्योंकि सोनी इन्हें लॉन्च करने वाला है फरवरी में 2 तारीख को और इनका प्री ऑर्डर स्टार्ट होने वाला है 12 जनवरी से। तो जो लोग इसमें इंटरेस्टेड है, जो ख़रीदना चाहते हैं, वो 12 फरवरी को प्री ऑर्डर कर दे। दोस्तों जो एम आई का Mi 11 है वो जस्ट दिसंबर के महीने में ही लॉन्च हुआ है और वो इकलौता और फर्स्ट स्मार्टफोन है जिसमें आपको Qualcomm Snapdragon 888 मिलता है। और इसी के बाद अभी डिजिटल चार्ट स्टेशन ने अपने ट्विटर पे ट्वीट करके बता दिया है कि Qualcomm Snapdragon 888+ भी दूर नहीं है, वो भी अभी लॉन्च होने वाला ही है। और ये Qualcomm Snapdragon 888 से भी ज़्यादा पावरफुल होगा, एकदम धमाकेदार चीज़ हो जाएगी यार।
दोस्तों नेक्स्ट न्यूज़ जो आ रही है वो आ रही है हमारे अमेज़न की तरफ से। तो अमेज़न ने हमारे इंडिया में दो टीवी लॉन्च कर लिए हैं। एक टीवी है पचास इंच का और दूसरा वाला है पचपन इंच का, और दोनों ही टीवी फोर के टीवीज़ हैं और इनमें डॉल्बी एटमॉस और डॉल्बी विजन दोनों का सपोर्ट है और साथ में कई सारे फीचर भी है। और इनकी जो प्राइस है ना वो एकदम किलर प्राइस रखी यार, क्योंकि जो पचास इंच वाला टीवी है उसकी प्राइस रखी है तीस हज़ार रुपये, जो कि फोर के है, और दूसरे वाला बड़ा वाला है पचपन इंच वाला, उसकी प्राइस रखी है पैंतीस हज़ार, एकदम धाकड़ प्राइस रखी है। तो दोस्तों नेक्स्ट न्यूज़ आ रही है हमारी सैमसंग की तरफ से। तो सैमसंग का एक स्मार्टफोन जल्दी लॉन्च होने वाला है हमारे इंडिया में इसी जनवरी के महीने में। इसके बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं है, बस ये जानते हैं कि हैशटैग करके maxup बताया जा रहा है, यानी कि हर एक चीज़ इसमें मैक्स होगी, मैक्स बैटरी, मैक्स डिस्प्ले, हर चीज़ अच्छी होगी। तो जल्दी लॉन्च होने वाला है, लॉन्च होगा तो हमको पता चल जाएगा कि क्या स्मार्टफोन है, कैसा स्मार्टफोन है। लगता है एम सीरीज़ में कोई नया स्मार्टफोन होने वाला है। तो दोस्तों नेक्स्ट न्यूज़ हमारी आ रही है रियलमी की तरफ से। तो रियलमी का एक स्मार्टफोन जो कई दिनों से यहाँ वहाँ घूम रहा था, जिसका मॉडल नंबर है R M X three zero nine two, उसका भी गीक बेंच स्कोर आ चुका है। सिंगल स्कोर है दो हज़ार आठ सौ के आसपास और मल्टी स्कोर है आठ हज़ार के आसपास, जो कि एकदम तगड़ी वाली चीज़ है। लगता है ये कोई रियलमी में एट सीरीज़ का कोई स्मार्टफोन हो सकता है, मे बी ये रियलमी का 8 pro हो सकता है। तो दोस्तों लास्ट न्यूज़ हमारी आ रही है पोको की तरफ से। तो पोको इंडिया ने अपने ट्विटर पे ट्वीट करके बता दिया, सबको कहा कि थैंक यू, आपने हमारे स्मार्टफोन को ख़रीदा, हमारा सपोर्ट किया और हमारा 2020 ये ईयर बहुत अच्छा रहा और आशा करते हैं 2021 के लिए। और लास्ट में उन्होंने poco f2 को भी टीज़ कर दिया। और साथ ही में अगर हम एम आई के टेलीग्राम पेज की बात करें तो वहाँ पर भी उन्होंने poco f2 को टीज़ कर दिया और उसके कुछ स्पेक्स के बारे में बता दिया। तो मॉडल नंबर बताया है के नाइन ए और इसमें इसमें प्रोसेसर बता रहा है क्वालकॉम स्नैपड्रैगन सेवन थर्टी टू जी और साथ में क्वाड कैमरा सेटअप है और 120 हर्ट्ज़ की सुपर एमोलेड स्क्रीन है और जो कि 120 हर्ट्ज़ स्क्रीन रिफ्रेश के साथ। और बैटरी बताइए चार हज़ार दो सौ पचास एम एच की और एन एफ सी बस खाली ग्लोबल के लिए, इंडिया के लिए एन एफ सी का सपोर्ट नहीं होगा। तो देखते हैं कब तक लॉन्च हो पाता है poco f2 और क्या होती है प्राइस। इसके प्रोसेसर के अनुसार लगता है कोई मिड रेंज का स्मार्टफोन हो सकता है, लगभग पंद्रह से बीस हज़ार के कोई बीच में। और इसकी सबसे ख़ास बात मुझे ये लगी कि इसमें 120 ट्वेंटी हर्ट्ज़ स्क्रीन रिफ्रेश रेट, वो भी सुपर एमोलेड स्क्रीन के साथ, एकदम तगड़ी चीज़ हो जाती भाई। तो दोस्तों बस यही थी आज की tech news, हमारे चैनल पे पहली tech news. आशा करता हूँ आपको tech news अच्छी लगी होगी। अगर अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कर देना।